वर्तमान में अच्छी खासी भागदौड़ देख रहे मेष राशि के जातकों को ये सलाह अभी कई बार मिल रही है कि 17 जनवरी 2023 से शनिदेव राशि परिवर्तन कर जाएंगे, वहां से भागदौड़ में थोड़ा इत्मीनान निकल कर आएगा। कर्म भाव से शनिदेव लाभ भाव की ओर जाने वाले होंगे, वहां से आप देखिए कि परिणाम एक उन्नति के साथ में होंगे। ये चर्चा चहुं और जोर पकड़े हुए है। परंतु मेष राशि के जातकों के लिए जो हम यहाँ शनिदेव के मार्गी होने वाले आधार का कार्यक्रम सामने लेकर आए हैं, उसमें कुछ विशेष चर्चाएं कर्म भाव, द्वादश भाव, चतुर्थ एवं व्यापार भाव के साथ में जुड़ी हुई है। पहले तारीखों की यदि बात करें तो 23 अक्टूबर 2022 से शनिदेव मार्गी हो जाएंगे। मकर राशि स्थान जो कि उनका स्वराशि स्थान है, उसमें चलते हुए शनिदेव लंबे अंतराल के बाद मार्गी होंगे। दूसरे क्रम में इस बात पर गौर करने की आवश्यकता है कि इनकी तीसरी दृष्टि जो द्वादश भाव पर रहेगी, एक तरह से जहां देवगुरु बृहस्पति वक्री होकर ही चलायमान है। गौर करने लायक बात यह कि देवगुरु बृहस्पति 24 नवंबर की सुबह तक वक्री रहेंगे और शनिदेव की तीसरी दृष्टि यहां बृहस्पति पर और बृहस्पति के राशि स्थान पर रहने वाली होगी। नवग्रही व्यवस्था में सबसे नजदीक की दृष्टि भी शनिदेव को ही प्राप्त है और सबसे दूर की दृष्टि भी शनिदेव को ही प्राप्त है, क्योंकि ये ग्रही व्यवस्था महान्यायाधिपति की है। और ये भी नैसर्गिक तथ्य है कि शनिदेव के एंड रिजल्ट का जो बेस होता है वो पॉजिटिव होता है, मंगल के एंड रिजल्ट का बेस इतना पॉजिटिव नहीं हुआ करता। तो जब शनिदेव किसी राशि स्थान से, और वो भी स्वराशि स्थान से प्रस्थान कर रहे हों और अपने प्रिय राशि स्थान यानी कुंभ राशि स्थान की तरफ जहां वो मूल त्रिकोणस्थ हो जाते हैं वहां प्रवेश कर रहे हों, ये सारी की सारी टेक्निकल टर्म्स हैं, परंतु इनको समझने की आवश्यकता इस वजह से है कि कर्म क्षेत्र में, वर्किंग फील्ड में इसका क्या इंपैक्ट निकल कर आता है, इन तथ्यों के माध्यम से ही ऐसी स्थिति को जाना जा सकता है। तो जो ये 23 अक्टूबर से लेकर 17 जनवरी 2023 तक का समय है, यहां तक के अंतराल में फलाफल के दृष्टिकोण से मेष राशि के जातकों के लिए क्या प्रभाव आ सकते हैं, ये समग्र जानकारी हम यहां रखेंगे। प्रथमतया आप ये देखिएगा कि जो भाग दौड़ कई बार थकाने वाली हो जाती है, व्यापारिक जीवन के अंदर नई शुरुआत की, लगातार लगे रहे और अब लग रहा है कि इस कामकाज को छोड़ देते हैं, कोई सिरा निकल ही नहीं पा रहा है, कोई परिणाम निकलकर सामने आ ही नहीं रहे हैं, क्यों यहां जद्दोजहद कर रहे हैं। वहीं अपने मन को समझाइएगा और स्वयं को कहिएगा कि एक बार पुनः प्रयास की ओर चलते हैं। देखिए टेंथ हाउस में सैटर्न है, ये कर्म भाव है, लाभेश भी शनिदेव और कर्मेश भी शनिदेव, और अब मार्गी भी हो चुके, तो इसी वजह से ये स्पष्टता रखिएगा कि जो भागदौड़ अभी सामने है 17 जनवरी 2023 तक उसमें निरंतरता स्वयं के लिए बनाकर यदि रखी जाती है तो अभी भी अपेक्षित परिणाम आ सकते हैं। व्यक्ति लंबे समय से प्रयास कर रहा था नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन का, कि अब वो परिवर्तन सामने निकल कर आए और हम ये अपनी यात्रा को आगे बढ़ाएं, परंतु ये संभव हो ही नहीं पा रहा था। अब शनिदेव जब मार्गी हो जाएंगे और ये जो 17 जनवरी 2023 तक का समय अंतराल रहेगा, भले ही अंशगत व्यवस्थाओं में शनिदेव निरंतर अब ढलान की ओर होंगे, परंतु मुख्य बात यह है कि जिस व्यक्ति ने यहां प्रयास करने नहीं छोड़े, आप जॉब में हैं, कोई भी इंटरव्यू कॉल निकल कर आता है, एक दूरस्थ जगह के साथ निकल कर आता है, व्यक्ति सोचता है कि 15 इंटरव्यू अलग अलग जगह जाकर दे चुका हूं, कोई परिणाम नहीं आया, इस बार पुनः जाऊंगा, 2 दिन अपने खराब करूंगा, परिणाम निकाल कर क्या लाऊंगा। वही मन को यह कहिएगा कि एक बार 16वां प्रयास भी करके देखते हैं, कोई दिक्कत और दुविधा नहीं है। वहीं से परिणामों की अपेक्षित स्थितियां सामने आती है। आप अपनी जॉब में कंटिन्यूअस नोट के ऊपर एक डिसिप्लिन की कमी महसूस कर रहे थे, या ये लग रहा था कि इस सिरे पर पहुंचकर मैं बहुत कुछ बदल सकता हूं, एक बार कमान हाथ में आए तो सही, तो जो ये धनतेरस से शनिदेव के मार्गी आधार का परिवर्तन सामने होगा, वक्री यानी उल्टी चाल से निकलकर शनिदेव पुनः यहां मार्गी आधार में चलायमान होंगे, और आपने जहां अपने प्रयासों के क्रम को निरंतरता में रखा वहीं से परिणाम निकल कर आ सकते हैं। जो आप यहां जॉब से बिजनेस की ओर जाना चाह रहे थे, परंतु पिता, माता और गृहस्थ पक्ष की ओर से कोई भी हामी नहीं मिल पा रही थी। गौर कीजिएगा कि ये पिता भाव भी है और पिता के कर्म की स्थितियों को देखने का भाव भी यही है। शनिदेव महान्यायाधिपति हैं। व्यक्ति जहां पर समझाइश के सिरों के साथ में जैसे ही थोड़ी सी विनम्रता लेकर आता है, उसके कार्य पूरे होते चले जाते हैं। वो ताकत अपने साथ आप बनाकर रखें। आपने बिजनेस के साथ में यहां पर पूरे तरीके से खुद को झोंक कर रखा था, परंतु लगता है कि घर परिवार को कहीं ना कहीं आर्थिक संबल देने के लिए पुनः नौकरी की ओर जाने की आवश्यकता है। ऐसे निर्णय में भी व्यक्ति जहां खुद की सर्विसेज को पुनः रिज्यूम करना चाहता है उस तरफ जा सकता है। यह गौर करने लायक बात रहेगी कि जो विदेश संबंधी कार्य लंबे समय से अटके हुए थे, जहां पर कोई प्रोबेबिलिटी का बेस निकल कर नहीं आ पा रहा था, जो शनिदेव की तीसरी दृष्टि यहां द्वादश पर रहेगी, देवगुरु बृहस्पति स्वयं वक्री चलायमान, इनकी नौवीं अमृतमयी दृष्टि मंगल के राशि स्थान पर, तकनीकी क्षेत्र, न्यायिक क्षेत्र की शिक्षा, या फिर आप यहां पर एक्सपोर्ट संबंधी एजुकेशन के बाद में अपने करियर को उस तरफ देखना चाह रहे थे, या कोई भी वीजा संबंधी इशू ऑन साइट अपॉर्चुनिटी के साथ में अटकाव की तरफ अग्रसर हो रहा था और समाधान नहीं निकल कर आ पा रहे थे, वहां पर भी आपके लिए अब एक पॉजिटिव नोट निकल कर आता है। परंतु यह गौर कीजिएगा कि यहाँ फिजिकल फटीग और कहीं ना कहीं जो गैस्ट्रिक ट्रबल से संबंधित अप्रोच होती है वो फिजिकल लेवल पर एक तरह से डिस्टर्बेंसेस दे सकती है। खान पान की समयबद्ध स्थितियों को अपने साथ में रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। ये भी गौर करने लायक बात है कि जो यहाँ एक तरह से एकादशेश स्वयं से द्वादश होकर दशम भाव में है, यहां आप लगातार कर्म करते चले जाएंगे तो जो 17 जनवरी के बाद का समय है उसमें फलाफल के दृष्टिकोण से और अधिक तीव्रता आने वाली रहेगी, परंतु उसके पहले खुद को लगातार झोंक कर रखने की पूरी पूरी आवश्यकता। एक बात महत्वपूर्ण यह भी है कि शनिदेव की स्थितियां मकर राशि से कुछ ही समय में कुंभ की ओर प्रस्थान करेंगी, परंतु शनिदेव की सातवीं दृष्टि यहां चतुर्थ भाव पर है। पैतृक जमीन संबंधी कोई भी विवाद चल रहा था जिसका निस्तारण हो नहीं पा रहा था, आपको लग रहा था कि कॉम्प्रोमाइज कैसे करेंगे। कई बार व्यक्ति को अपनी सोच को एक विकास के क्रम के साथ देखना होता है। इस वर्तमान समय के साथ आप किसी भी ऐसे समझौते के साथ समाधान की ओर जाते हैं और स्वीकारोक्ति देते हैं तो स्वयं के लिए लंबे स्तर पर एक सकारात्मकता लेकर आ सकते हैं। वहीं पर आप कोई भी मैन्युफैक्चरिंग की यूनिट की ओर जाना चाहते हैं, जॉब से बिजनेस की ओर शिफ्ट कर चुके हैं, एक लेवल अचीव कर चुके हैं, अब नेक्स्ट लेवल की ओर जाना चाहते हैं, यहां एक माइन्यूट ऑब्जर्वेशन के साथ में इस बात पर गौर करना रहेगा कि शनिदेव कर्म भाव से कुछ ही समय में लाभ की ओर प्रस्थान करेंगे। तो ऐसी यूनिट के लिए जमीन आदि की खरीद फरोख्त जो होती है, स्थान चिन्हित करना होता है, टीम बनानी होती है, लोगों को कन्विंस करना होता है, पहले खुद को कन्विंस करना, फिर घर परिवार को कन्विंस करना, उसके बाद में आसपास के लोगों को कन्विंस करना और उसके बाद उस प्रोडक्ट के बेस के साथ में मार्केट को कन्विंस करके फाइनेंशियल अप्रोच को देखना। ये जो पूरी की पूरी जर्नी है, इस सारी ही पोजीशन के साथ में एक ही बात को प्रतिबिंबित करती है कि जो आप जमीन संबंधी निर्णय की तरफ चले जाते हैं तो वहां से एक सकारात्मकता रहेगी। गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ में बना हुआ, वहीं पर कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज, एक्सपोर्ट संबंधी कोई भी कार्य जैसा हमने चर्चा की, और इसके साथ यदि आप कोई बिजनेस पार्टनरशिप में जुड़कर खुद को एक लेवल देना चाहते हैं तो वहां पर भी सपोर्ट बना हुआ है। बस गौर करने की आवश्यकता इस समय में सेहत को लेकर है। फिजिकल फटीग थोड़ा सा डिस्टर्ब जरूर करने वाली होगी। कई बार जो इच्छा शक्ति के अभाव बने रह रहे थे और उसकी वजह से मन परेशान था, उससे भी अब एक निजात मिलने वाला अवसर सामने है। यह भी स्पष्टता रखें कि 23 OCTOBER 2022 up to 17 of Jan 2023 तक की जो ये पूरी ही जर्नी रहेगी, इसके साथ यदि आप कोई भी एजेंसी लाइन संबंधी कामकाज में भी खुद को जोड़ने की अपेक्षा रख रहे हैं तो वहां से भी अच्छे परिणामों को लेकर आ सकते हैं, बशर्ते कि लंबी दूरी की यात्रा का मानस आप ऐसे कार्यों के साथ में बना रहे हों। तो जो यहां शनिदेव मकरस्थ आधार के साथ में मार्गी हो जाएंगे। मेष राशि के जातकों के लिए इस स्थिति को प्रभावी और सकारात्मक कहा जा सकता है। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं आभार।